इसराइल में लोग नए नेतृत्व को चुनने के लिए मतदान कर रहे हैं। ताज़ा सर्वेक्षणों के मुताबिक पूर्व प्रधानमंत्री बिन्यामिन नेतन्याहू की लिकुड पार्टी सत्ता में वापसी कर सकती है। हालांकि नेतन्याहू पर भ्रष्टाचार के आरोप हैं। देखिए बीबीसी संवाददाता योलांड नेल की ये रिपोर्ट।
ये गुजारिश की जा रही है लोगों से कि वो मतदान के लिए आगे आएं। चुनावी दिन लोगों के लिए नया नहीं है, लेकिन नतीजे सिर्फ इससे तय नहीं होंगे कि लोग कैसे वोट देते हैं। नतीजे तय होंगे डील से।
Israel has this very
इसराइल का राजनीतिक तंत्र ही कुछ ऐसा है कि ये हमेशा गठबंधन सरकार पर निर्भर करता है, लेकिन इस तरह का राजनीतिक गतिरोध इसराइल के लिए अप्रत्याशित रहा, जहां चार साल में पांचवी बार चुनाव हो रहे हैं। बिन्यामिन नेतन्याहू पर लंबे समय से भ्रष्टाचार के आरोप रहे हैं, जिन्हें वो खारिज करते हैं और देश इस मुद्दे पर बटा हुआ है। मौजूदा पीएम येर लेपिड अब अपने ऑफिशियल फोटो ऑप्स में बिजी हैं। पिछले ही साल उन्होंने अपने से अलग विचारधारा के साथ गठजोड़ किया था, जिससे नेतन्याहू को पद से हटना पड़ा था। लेकिन ये कहानी है इस चुनाव की, जहां धुर दक्षिणपंथ की लोकप्रियता बढ़ी है, जहां चर्चा की वजह है यहूदी नेता आईबी ग्विर, जो वर्षों तक राजनीति से दूर रहे, लेकिन अब उन्हें संभावित कैबिनेट मिनिस्टर के तौर पर देखा जा रहा है। डील करने में माहिर बिन्यामिन के साथ उनका गठजोड़ यहां समर्थन के हिसाब से भी तोला जा रहा है, जिससे बिन्यामिन को सत्ता में वापसी में मदद मिल सकती है। लेकिन वोटर्स की नज़र में मुकाबला इतना भी आसान नहीं।
मैं ऐसी पार्टी को वोट देने के बारे में सोच रहा हूं जो मेरी मान्यताओं और धर्म दोनों का समर्थन करे। उम्मीद है कि नतीजे अच्छे होंगे।
एटी लेपिड को सत्ता में चाहती हैं।
हमें उन्हें एक मौका देना होगा, क्योंकि नेतन्याहू 12 साल तक रहे और उन्होंने कुछ नहीं किया।
आपको क्या लगता है, जवाब क्या है आपका?
I'm not sure, but I hope.
पक्का नहीं कह सकती, पर मुझे नेतन्याहू की उम्मीद है।
क्या नेतन्याहू वापसी करेंगे?
हाँ।
और चुनावों को समझने वालों का क्या कहना है?
The main thing really to look out
देखने वाली होगी वो चुनावी रात जब तमाम पार्टियां नतीजों को हासिल करना चाहेंगी, और यदि नेतन्याहू विरोधी कुछ राजनीतिक दल यदि बहुमत तक नहीं पहुंच पाए तो इसका मतलब होगा कि उनके लिए मौके बढ़ गए हैं।
और चुनावी सर्वेक्षणों से आसार नजर आ रहे हैं कड़े मुकाबले के। यहाँ लोग जानते हैं कि गतिरोध दोबारा बन सकता है।